नमस्कार, मैं Milan Patel, Registered Pharmacist, आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आपकी अपनी YouTube channel Health and medicines Hindi में। Aaj ke video me main आपको 5 ऐसे Foods के बारे में बताऊंगा कि अगर इन Foods का आप नियमित सेवन करते हो तो आपकी आंखों की रोशनी बरकरार रहेगी, आपको आंखों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने की संभावना काफ़ी कम हो जाएगी। तो आइए बिना देरी किए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। आंखों की रोशनी को बरकरार रखने के लिए, आंखों के स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए रेगुलर चेकअप तो जरूरी है ही, साथ ही साथ आपको नियमित रूप से कुछ ऐसा आहार लेना है जिसमें आपको अच्छी मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में vitamin A, vitamin C, omega three fatty acid और अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स मिलते रहे। तो आइए इन Foods के बारे में बात करेंगे जिसमें ये सभी पोषक तत्व आपको अच्छी मात्रा में मिल जाते हैं। नंबर 1 है Carrots, यानी कि गाजर। गाजर में आपको अच्छी मात्रा में बीटा कैरोटीन मिलता है जो आपके शरीर में जाकर विटामिन ए में तब्दील होता है। अगर आपके शरीर में विटामिन ए की मात्रा पर्याप्त है तो आपकी आंखों की रोशनी और आंखों का स्वास्थ्य बरकरार रहता है। खास करके जो नाइट ब्लाइंडनेस होती है, यानी कि रात के समय कम दिखना या फिर ना दिखना, ये जो समस्या होती है यह होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है अगर आपके शरीर में विटामिन ए की पर्याप्त मात्रा है तो। नंबर 2 है Leafy greens, यानी कि हरी पत्तेदार सब्जियां। खास करके विंटर के सीजन में, ठंड के मौसम में अगर आप हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करते हैं, जैसे कि पालक का सेवन करते हैं, मेथी का सेवन करते हैं, धनिया का सेवन करते हैं, ब्रोकोली का सेवन करते हैं, तो ये जो भी हरी सब्जियां होती है उसमें अच्छी मात्रा में आपको ल्यूटिन और जियाजेंथिन नामक एंटीऑक्सीडेंट्स मिल जाते हैं जो आपकी आंखों के जो सेल्स होते हैं उसे ऑक्सीडेटिव डैमेज से बचाते हैं, आपकी रेटिना को ऑक्सीडेटिव डैमेज से बचाते हैं, जिससे आंखों की रोशनी बरकरार रहती है, आंखों का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। नंबर 3 है Fatty fish. जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनके लिए Fatty fish एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन माना जाता है। खास करके सैल्मन, सरडाइंस, मैकरेल, ये जो फिश होती है उसमें अच्छी मात्रा में आपको ओमेगा 3 फैटी एसिड मिल जाता है जो आपकी आंखों की रोशनी को बरकरार रखता है, आंखों का स्वास्थ्य अच्छा रखता है। नंबर 4 है Eggs, यानी कि अंडे। अंडे हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छा है, उसमें प्रोटीन होता है, साथ ही साथ अंडों में अच्छी मात्रा में ल्यूटिन और जियाजेंथिन नामक एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपके आंखों के सेल्स को ऑक्सीडेटिव डैमेज से बचाते हैं। साथ ही साथ जिंक पोषक तत्व होता है जो भी आपकी आंखों के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। नंबर 5 है Citrus fruits, यानी कि खट्टे फल, जैसे कि मौसम्बी, संतरे, नींबू, ग्रेप फ्रूट्स इत्यादि में अच्छी मात्रा में आपको विटामिन सी मिल जाता है। साथ ही साथ पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी आंखों में मौजूद ब्लड वेजल्स को सपोर्ट करते हैं, साथ ही साथ फ्री रेडिकल्स को कम करते हैं, जिससे कैटरेक्ट्स और आंखों से रिलेटेड दूसरे रोग होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। तो यह थी शॉर्ट एंड स्वीट जानकारी 5 ऐसे आहार के बारे में। अगर इन आहार का आप नियमित रूप से सेवन करते हो तो आंखों से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है और आपकी आंखों की रोशनी भी बरकरार रहती है। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।